Hello everyone, welcome back to my channel Madhuri kitchen blog. Friend, आज हम बनाने जा रहे हैं आलू और दही से नाश्ता। आलू को हमने उबाल लिया है और इसके साथ हम कटे हुए प्याज ले लेंगे, टमाटर ले लेंगे, हरी मिर्च ले लेंगे। आप चाहे तो कुछ और भी वेजिटेबल इसमें ऐड कर सकते हैं। थोड़ी सी धनिया का पत्ता आप डाल दें इसमें और इसमें हल्का सा जीरा डाल दें, आधी चम्मच। दो टेबल स्पून इसमें हम डालेंगे बेसन, चावल का आटा दो टेबल स्पून और दही इसमें ऐड करेंगे, नमक ऐड कर देंगे, थोड़ी सी लाल मिर्च ऐड करेंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें डालें, जितना स्पाइसी रखना हो आपको। और इन सबको हम अच्छे से डो बना लेंगे एक। अभी इसमें हमें थोड़ा सा गेहूँ का आटा डालना है, आप चाहे तो उसकी जगह पे आप सूजी भी डाल सकते हैं। थोड़ी इसकी बाइंडिंग अच्छी हो जाती है इससे। अब हम चलते हैं, पैन में हमने तेल डाल के रख दिया गर्म होने के लिए और इसका हम छोटा-छोटा गोली बना लेंगे टिक्की की तरह और इसमें हम डाल देंगे पूरे तरह से। और इन्हें हम फ्लेम हम इसमें मीडियम रखेंगे ताकि अच्छे से कुरकुरे हो जाए, क्रिस्प हो जाए। जब ये नीचे से क्रिस्प होने लगेंगे, ऊपर से थोड़ा पकने लगेंगे, तब इसे हम उलट देंगे फिर से। और काफ़ी टेस्टी बनके तैयार हुआ था, बच्चों ने खूब मज़े लेके खाए और चटपटा भी लग रहा था खाने में और हेल्दी भी है। बहुत सावधानी से इसे पलटेंगे हम। अब ये बिल्कुल सुनहरा हो गया है। अब इसे प्लेट में निकाल लिए हैं और ये हमारी चाय बन गई है और इसे हम केचप के साथ सर्व करेंगे। और इतना हम बना रहे हैं। आई होप कि हमारी ये नाश्ते की रेसिपी आपको पसंद ज़रूर आएगी। पसंद आएगी तो बना के एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। साथ में हमारे चैनल माधुरी किचन ब्लॉग को लाइक से सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you all of you guys.